हाँ बच्चों, कल हमारा चौथा लेक्चर पूरा हुआ था। उसमें हमने पढ़ा था विद्युत बल रेखाएँ। एक तो ये पढ़ा था, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पढ़ी थी एक चीज, और दूसरी चीज हमने पढ़ी थी विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र, इलेक्ट्रिक फील्ड। अब देखिएगा, और electric field lines, electric field lines, ये दो चीजें हमने पढ़ी थी। एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, इनकी प्रॉपर्टी, और दूसरा इलेक्ट्रिक फील्ड। देखिए, कुछ चीजें हमारी कल के लेक्चर में मिस हुई थी और जो मिसिंग था वो बड़ा इंपॉर्टेंट थिंग्स है। देखिए, पहले विद्युत बल रेखाओं में एक पॉइंट हमारा मिस हुआ है। देखिए, विद्युत बल रेखाओं में क्या मिस हुआ है हमारे पास? एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, सपोज ये पॉजिटिव चार्ज है, ये सपोज नेगेटिव चार्ज है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कहाँ से ट्रेवल करती है? पॉजिटिव टू नेगेटिव, धन आवेश से चलती है और ऋण आवेश पर जाकर के रुक जाती है, समाप्त हो जाती है। इसका मतलब यह सतत वक्र है। यह पॉइंट मिस हुआ था हमारा। देखिए, सतत, continuous curve, it is a continuous curve, ये ध्यान रखना, एनसीईआरटी बुक में क्वेश्चन भी होगा। मतलब विद्युत बल रेखा कभी ब्रेक नहीं होती है, कभी टूटती नहीं है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। दूसरी चीज, सब विद्युत बल रेखा का मतलब होता है धन परीक्षण आवेश के चलने का मार्ग। ये धन परीक्षण आवेश ऐसे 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 चलेगा भाई। जिस दिशा में धन परीक्षण आवेश होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होती है, वो विद्युत बल रेखा। मतलब यहाँ पर सपोज हम test positive charge plus Q zero रख दें तो ये धन आवेश इस धन आवेश पर प्रतिकर्षण बल लगाएगा और ये ऋण आवेश इस धन परीक्षण आवेश को आकर्षित करेगा, तो ये धन परीक्षण आवेश यहाँ से ऐसे जाएगा इधर को भाई।
अब ये ब्रेक नहीं हो सकती है। Never break electric field line never क्यों? क्योंकि वो तो धन परीक्षण आवेश के चलने का मार्ग है भाई। माना यहाँ पर इतना ब्रेक कर दूँ, गड्ढा कर दे, तोड़ दे तो ये धन परीक्षण आवेश यहाँ तक पहुँचा, ये तो गड्ढे में गिर जाएगा। सपोज़ एक चींटी चल रही थी, ऐसा मान लीजिए एक चींटी चल रही थी, बीच में गड्ढा आ गया, इस चींटी को यहाँ से यहाँ पहुँचना था, परंतु बीच में हमने एक गड्ढा खोद दिया, वो चींटी तो उस कुएँ में गिर गई, उस गड्ढे में गिर गई, वो कैसे पहुँच पाएगी यहाँ तक? ये कूद भी नहीं सकती है, ये जंप भी नहीं कर सकती है, ये ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई। दूसरी चीज़, और आगे बढ़िएगा। दूसरी चीज़ देखना इसमें, एक चीज़ तो ये विद्युत बल रेखाओं में मिसिंग हुआ था हमारा। दूसरी चीज़ देखिए, विद्युत क्षेत्र पढ़ा हमने, विद्युत क्षेत्र किसके द्वारा उत्पन्न होता है? आवेश के द्वारा या आवेशों के सिस्टम के द्वारा। विद्युत क्षेत्र दो प्रकार का होता है, एक तो एक समान एक समान विद्युत क्षेत्र, एक समान विद्युत क्षेत्र, uniform electric field. समझ लीजिएगा, uniform electric field का मतलब हुआ, ये देखिए, मैं ऐसे इक्विडिस्टेंस पर एक समान दूरी पर बहुत सारी पैरेलल समांतर रेखाएँ खींच रहा हूँ और ऐसे एरो लगा दे रहा हूँ और ऐसे ई लिख दे रहा हूँ, ई ई के ऊपर वेक्टर भी लगा दे रहा हूँ। इसका मतलब ये इस स्थान पर, इस स्थान पर ये एक समान विद्युत क्षेत्र है। This is uniform electric field, जिसकी दिशा इधर से इधर को है। Uniform electric field है भाई। इसका अर्थ यह हो गया कि यहाँ कोई बहुत बड़ा धन आवेश रखा है भाई इस तरफ़, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की दिशा धन आवेश से बाहर की ओर होती है। और ऐसे भी समझ सकते हैं या यहाँ कोई निगेटिव चार्ज रखा है, ऐसा भी समझ सकते हो।
विद्युत क्षेत्र की दिशा कहाँ से होती है? कल दो पॉइंट्स हमने पढ़े थे कि यदि बिंदु आवेश धन है तो धन के कारण उस बिंदु आवेश से बाहर की ओर होगी विद्युत क्षेत्र की दिशा। यदि बिंदु आवेश ऋण है तो ऋण आवेश के कारण किसी स्थान पर विद्युत क्षेत्र उस स्थान से ऋण आवेश की ओर होगी। ये this is uniform electric field. का मतलब हो गया कहीं पर विद्युत क्षेत्र कहीं ज़्यादा नहीं, कहीं कम नहीं, तो क्या कहलाएगा? Uniform electric field. ये uniform electric field. दूसरा देखिएगा, असमान विद्युत क्षेत्र, असमान विद्युत क्षेत्र, non uniform, non uniform electric field. Electric field means electric field intensity. Suppose किसी स्थान पर हम ऐसा कर दें, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को मैं ऐसे कर रहा हूँ, देखते जाइए, और ये लिख दो, ये non uniform, non uniform electric field हो, असमान विद्युत क्षेत्र हो गया। देखिए यहाँ फील्ड लाइंस क्या है, ये क्लोजर है, और यहाँ फील्ड लाइंस क्या है, ये दूर दूर है, देखो, और आगे को बढ़ते जाएँगे तो डिस्टेंस बढ़ते जाएगी, वो फैलते जाएँगे। ये क्या हो गया, नॉन uniform electric field. ये दूसरी चीज हमारी मिसिंग हुई थी, क्योंकि आगे चाहिए यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म आगे चाहिए। तीसरी चीज एक और बात देखिएगा, तीसरी चीज एक और बात देखिए कि जब भी किसी चार्ज को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखते हैं, सपोज मैं यहाँ पर एक धन परीक्षण आवेश को रख दूँ एक समान विद्युत क्षेत्र में या असमान विद्युत क्षेत्र, मतलब धन परीक्षण आवेश को जब भी हम विद्युत क्षेत्र में रखेंगे वो धन परीक्षण आवेश हमेशा ट्रेवल करना शुरू कर देगा टुवर्ड्स इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन। ये धन परीक्षण आवेश कहाँ को चलना शुरू कर देगा? विद्युत क्षेत्र की दिशा में चलना प्रारंभ कर देगा। मतलब धन आवेश हमेशा विद्युत क्षेत्र की ओर जाएगा। माना कि यहाँ पर ऋण आवेश रख देते तो ऋण आवेश कहाँ को जाता? विद्युत क्षेत्र की जो दिशा है, इनको छोड़ दीजिए अब, अब इनको छोड़ दीजिए फिर आप, माना यहाँ पर मैं ऋण आवेश रख देता तो ऋण आवेश तब इस विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत इधर को भागता। यहाँ ऋण आवेश रख देता तो विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत चलता। इसका मतलब धन आवेश पर हमेशा विद्युत क्षेत्र की दिशा में बल लगता है और ऋण आवेश पर हमेशा विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत बल लगता है भाई, अकॉर्डिंग टू कूलाम्स लॉ। अब देखिएगा, क्योंकि electric field की डेफिनेशन पढ़ी थी हमने, E is equal to विद्युत क्षेत्र की परिभाषा पढ़ी थी, जो असली परिभाषा है, मैथमेटिकल डेफिनेशन है, E is equal to F E upon Q zero. एकांक धन परीक्षण आवेश पर लगने वाला विद्युत बल वो होता है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इसका मतलब इस फार्मूले से F बराबर F ई का मतलब F इलेक्ट्रिक फोर्स है, अब मैं F लिख दे रहा हूँ खाली, F बराबर Q zero into E। इसको देखिएगा, F बराबर Q zero into E। जब भी किसी धन आवेश को या ऋण आवेश को, मतलब किसी आवेश को हम विद्युत क्षेत्र में रख देंगे, E में रख देंगे, उस आवेश पर निश्चित रूप से बल लगेगा। F बराबर कितना? Q into E। यहाँ पर Q0 क्या है? धन परीक्षण आवेश। धन परीक्षण आवेश को हमने विद्युत क्षेत्र में रखा, धन परीक्षण आवेश को हमने विद्युत क्षेत्र में रखा, धन परीक्षण आवेश को हमने विद्युत क्षेत्र में रखा, तो ये विद्युत क्षेत्र की दिशा में चलने लग गया। इसका मतलब इस पर एक बल लगने लग गया। धन आवेश पर बल लगेगा हमेशा विद्युत क्षेत्र की दिशा में, ऋण आवेश पर लगेगा बल हमेशा विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत। F बराबर कितना? Q zero into E. Q zero धन परीक्षण आवेश है, हम Q zero के बदले यदि कोई Q आवेश ले लेंगे तब उस पर बल F बराबर कितना लगेगा? उस आवेश को यदि हम विद्युत क्षेत्र में रख देंगे तो उस पर कितना फोर्स अब अपीयर होएगा? F is equal to Q into E। ये ध्यान रखिएगा, मतलब ये electric field की इंटेंसिटी की डेफिनेशन से ही है। E बराबर F upon Q zero, so F is equal to E into Q zero, means F बराबर Q E। अब हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है हमारा विद्युत द्विध्रुव। अगला टॉपिक है विद्युत द्विध्रुव इसको कहते हैं electric E L E C T R I C electric dipole. क्या है भाई विद्युत द्विध्रुव? विद्युत द्विध्रुव यदि दो बराबर व विपरीत प्रकार के आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित होते हैं तो उसको कह देते हैं हम विद्युत द्विध्रुव। देखिए दो बराबर, एक माइनस क्यू दूसरा उतना ही प्लस क्यू, एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित है। इस अल्प दूरी को चलिए टू एल से डिनोट कर देते हैं। ये electric dipole कहलाता है भाई। क्यों electric dipole की क्या विशेषताएँ होती हैं, अभी डिटेल से पढ़ रहे हैं। ये सपोज ऋण आवेश है ए पर और धनावेश कहां पर है, बी बिंदु पर, और ए और बी बिंदुओं का मध्य बिंदु है सपोज सी, तो ए बी क्या हो गया, electric dipole हो गया, और सी क्या हो गया electric dipole का मिड पॉइंट। देखो ऋण आवेश से मध्य बिंदु की दूरी कितनी हुई, एल, अरे टू एल लिखा है, और धनावेश से भी कितनी दूरी हुई, एल। ये electric dipole कहलाता है। मतलब परिभाषा होगी, डेफिनेशन लिखोगे, दो बराबर व विपरीत प्रकार के आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित होते हैं तो उसको हम क्या कह देते हैं, विद्युत द्विध्रुव, electric dipole कह देते हैं उसको। Electric dipole हो गया। अब सुनिएगा, एक्चुअली होता क्या है, हमारे पास जो अणु होते हैं, अणु वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो अध्रुवीय अणु होते हैं, अध्रुवीय अणु, नॉन पोलर मॉलिक्यूल होते हैं, और दूसरे कैसे होते हैं, पोलर ध्रुवी अणु। अध्रुवीय अणु का मतलब नॉन पोलर और ध्रुवी का मतलब पोलर। समझिएगा, ध्रुवी और अध्रुवी।
देखो, अध्रुवी जो अणु होते हैं, अध्रुवी जो नॉन पोलर होते हैं, अध्रुवी अणुओं में क्या होता है, इसमें जो आवेश का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, धन और ऋण आवेश का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो सभी भागों में एक समान होता है। निगेटिव ऋण व पॉजिटिव धन आवेश का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा उस मॉलिक्यूल के पूरे भाग में एक समान से विभाजित होएगा, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होएगा। उसको हम कोई सपोज मॉलिक्यूल है, उसमें जितना धन आवेश है उतना ही ऋण आवेश है और दोनों इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है हर जगह। ये अध्रुवी नॉन पोलर हो गया, ठीक हो गया। अच्छा, अब आ जाइए ध्रुवीय अणु, पोलर पे। ध्रुवीय अणु, क्योंकि हमको electric dipole पढ़ना है, ये देखिए electric dipole पढ़ना है, इसलिए ध्रुवीय अणु आप समझ लीजिए पहले। ध्रुवीय अणु में क्या होता है, सभी जगह धन और ऋण आवेश का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जिन अणुओं में ऋण व धन आवेश के प्रभावी केंद्र, ऐसा भी कह सकते हो, अलग-अलग होते हैं। धनावेश का केंद्र अलग होगा और ऋण आवेश का केंद्र अलग होएगा। मतलब सभी भागों में धन और ऋण आवेश एक समान नहीं होगा, वो ध्रुवीय अणु कहलाएगा। इसको ऐसे समझिए, चलिए माना मैं ऐसे कर दूँ, ये कोई मॉलिक्यूल है, यहाँ पर धन आवेश एक तरफ को हो गया है, ऋण आवेश एक तरफ को हो गया। आवेश तो बराबर है धन और ऋण, परंतु उनका डिस्ट्रीब्यूशन सब जगह एक समान नहीं है। ऋण आवेश एक तरफ को शिफ्ट हो गया है, धन आवेश एक तरफ को शिफ्ट हो गया है। इसका मतलब जिन अणुओं में ऋण व धन आवेशों के प्रभावी, ऋण और धन आवेशों के प्रभावी केंद्र अलग-अलग, ऋण आवेश का केंद्र यहाँ पर है और धनावेश का केंद्र यहाँ है, ये पोलर मॉलिक्यूल कहलाता है। These are polar molecule. For example H C L, hydrogen chloride. ये देखिए, इसको ऐसे लिख सकते हैं, H positive plus C L negative. जब एच सी एल का आयनाइजेशन करते हैं तो ऐसे एच आयन अलग बन जाता है, सी एल अलग बन जाता है। ऐसे ही N A C L, N A positive और सी एल निगेटिव। ऐसे ही H two O, पानी का अणु, H positive and O H negative. These are polar molecules. अब हम आते हैं, यदि आपके पोलर मॉलिक्यूल्स समझ, ये विद्युत द्विध्रुवीय अणु है, ये विद्युत द्विध्रुव है, electric dipole molecule है। अब हमको विद्युत द्विध्रुव पढ़ना है तो विद्युत द्विध्रुव के लिए हमको सबसे पहले चार चीजें डिस्क्राइब करनी है। Electric dipole के लिए चार चीजें डिस्क्राइब करनी है। नंबर ए बी सी कह रहा हूँ। नंबर ए, विद्युत द्विध्रुव, द्विध्रुव आघूर्ण, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, इसको कहते हैं electric dipole moment. Electric dipole moment कहलाता है भाई, Electric dipole moment. क्या मीन, मीन्स क्या हुआ इसका? सपोज हमारे पास एक electric dipole है, electric dipole का two equal and opposite charges which are situated in a little distance, small distance, let's say 12. ये देखिए, एक विद्युत द्विध्रुव है ए बी, उसके ए सिरे पर माइनस क्यू चार्ज, बी सिरे पर प्लस क्यू चार्ज, और उनके बीच की दूरी 12, और ये है डाइपोल का mid point C. C, C. ये डिस्टेंस हो गई एल, हाफ कर दीजिए, ये डिस्टेंस भी हो गई एल, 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 तभी 2एल बनेगा। ये electric dipole हो गया। तो dipole moment इसको डिनोट करते हैं पी से। किससे? पी। ऐसा पी नहीं लिखोगे, पी के ऊपर वेक्टर लगाओगे। पी इज इक्वल टू विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है किसी विद्युत द्विध्रुव के एक आवेश के परिमाण। विद्युत द्विध्रुव के दो आवेश हैं, देखो एक प्लस क्यू और दूस-, प्लस क्यू और दूसरा उतना ही माइनस क्यू। इन दोनों आवेशों में से एक आवेश और दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं और इसको डिनोट करते हैं P is equal to Q into two L. Q एक आवेश गुणा दोनों आवेशों के बीच की दूरी टू एल।
और मैंने वेक्टर लगा रखा है ऊपर से, तो ये हो जाएगा P is equal to Q into two L. अब आप लोग लिख लेते हो खाली P। इस P का अर्थ बहुत सारे होते हैं भाई। इस P का अर्थ मोमेंटम भी होता है, मोमेंटम एम भी। परंतु यदि इस पे खाली ऐसा छोड़ देंगे तब ये मोमेंटम नहीं होता। ये वेक्टर जरूर लगाएँगे, ये देखिए एम भी। ऐसे electric dipole moment P के ऊपर क्या लगाएँगे आप, एरो लगाएँगे, electric dipole moment कहलाएगा, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहलाएगा। ये एक आवेश, दोनों आवेशों में से एक आवेश गुणा उनके बीच की दूरी। तो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, द्विध्रुव, द्विध्रुव आघूर्ण बराबर आप क्या लिख देंगे, आवेश गुणा दूरी, शॉर्ट में लिख दीजिए। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बराबर, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बराबर आवेश गुणा दूरी। आवेश हो गया क्यू गुणा दूरी, उनके बीच की दूरी टू एल है। और मात्रक लिख देते हैं, मात्रक यूनिट हो गया इसका, क्या यूनिट हो गया भाई, आवेश गुणा दूरी, आवेश गुणा दूरी, Q into two L, coulomb metre, coulomb metre. और डायमेंशन भी लिख दीजिए, बीमा डायमेंशन क्या होगी, coulomb, coulomb Q is equal to I T, ampere second, metre L हुआ, मीटर ही हुआ। तो एम्पियर सेकेंड मीटर है इसका मतलब, तो इसको डायमेंशन लिख देंगे क्या, मीटर का मतलब एल की पावर वन, सेकेंड का मतलब टी की पावर वन, एम्पियर का मतलब ए की पावर वन। और ये कैसी राशि है, यह सदिश राशि, सदिश राशि। It is a vector quantity. विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कैसी राशि है, सदिश राशि है। इसको फॉर्मूले के रूप में अभी तक हम पांच चार चीजें पढ़ चुके हैं, ये पांचवी चीज कह दिया भाई।
और आगे बढ़ते और आगे बढ़ते हैं तो विद्युत द्विध्रुव के लिए पहली चीज़ हमने पढ़ी, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। अगला हमारा है विद्युत द्विध्रुव पर नेट बल, एक तो ये निकालेंगे, तथा तथा बल आघूर्ण, जबकि वह एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित हो, जबकि उसे एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा हो। ये बी कह देता हूँ दूसरी चीज़, मतलब एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण और उस पर नेट बल निकालना है। Means couple, couple on electric dipole in uniform electric field, electric field ये पढ़ना है भाई। ये देखिए, एक समान विद्युत क्षेत्र में हम विद्युत द्विध्रुव को रख दें तो उस विद्युत द्विध्रुव पर नेट बल कितना लगेगा और उसके बल युग्म का आघूर्ण मतलब बल आघूर्ण कितना होगा। देखिएगा, मान लें एक समान विद्युत क्षेत्र है। अभी हमने एक समान विद्युत क्षेत्र और असमान विद्युत क्षेत्र के बारे में पढ़ा, क्या है एक समान विद्युत क्षेत्र, क्या है असमान विद्युत क्षेत्र। माना किसी स्थान पर uniform electric field है, एक समान विद्युत क्षेत्र है। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये सब। आप जो मैं बोल रहा हूँ आप नोट्स बनाते रहिए।
मान लें एक समान विद्युत क्षेत्र ई में, ये ई के ऊपर वेक्टर लगाओगे, ये है यूनिफॉर्म, इसकी डायरेक्शन यहाँ से उधर को है। इसका अर्थ मैंने समझा दिया, इसका मतलब यहाँ कोई बहुत बड़ा धनावेश है, या ऐसा मान सकते हो यहाँ कोई बहुत बड़ा ऋणावेश है। विद्युत क्षेत्र की दिशा हमेशा धन आवेश से बाहर की ओर, और ऋण आवेश के कारण यदि हम विद्युत क्षेत्र होगा तो ऋण आवेश की ओर होगी विद्युत क्षेत्र। इस एक समान विद्युत क्षेत्र में सपोज हमने एक विद्युत द्विध्रुव रख दिया भाई, यहाँ पर रख दिया प्लस क्यू और यहाँ पर रख दिया माइनस क्यू आवेश। विद्युत द्विध्रुव ए बी कह देता हूँ मैं। इस विद्युत द्विध्रुव के ए सिरे पर है माइनस क्यू आवेश और बी सिरे पर है प्लस क्यू आवेश। अब विद्युत द्विध्रुव के बीच की दूरी होती है, हमने पढ़ा हुआ है टू एल। ये देखिए एल एल टू एल। अच्छा, इस विद्युत द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र की दिशा से कितना कोण बनाते हुए रखा है? थीटा, ये थीटा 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 थीटा। मैं इस बिंदु बी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देता हूँ, लंब खींच देता हूँ और ए से भी इसको मिला देता हूँ, तो ये सी हो गया। ये देखिएगा ट्रायंगल ए बी सी भी चाहिए हमको। जब विद्युत द्विध्रुव को माना एक समान विद्युत क्षेत्र ई में एक विद्युत द्विध्रुव ए बी जो धन और ऋणावेशों से मिलकर के बना हुआ है, बराबर और विपरीत प्रकार के हैं, विद्युत क्षेत्र की दिशा से थीटा कोण बनाते हुए स्थित है, ऐसा लिख दोगे। नाउ इस सिरे पर देखिए धनावेश है। अभी हमने एक समान विद्युत क्षेत्र में आवेशों पर लगने वाला बल पढ़ा था, F बराबर Q zero into E, Q E. तो इस धन आवेश पर बल लगेगा, हाँ इधर को कितना, F बराबर Q into E। विद्युत क्षेत्र की परिभाषा है E बराबर F अपॉन क्यू ज़ीरो है कि नहीं? क्यू ज़ीरो के बदले यहाँ पर Q है। एकांक धन परीक्षण आवेश पर लगने वाला विद्युत बल, ये विद्युत क्षेत्र की परिभाषा थे। इसी से F बराबर क्या निकाला था हमने? F बराबर Q zero into E।
इसका मतलब इस धन आवेश पर जिस सिरे पर विद्युत द्विध्रुव के जिस सिरे पर धनावेश है उस पर विद्युत क्षेत्र की दिशा में एक बल लगेगा। चलिए इसको F1 कह देते हैं। ऐसे ही दूसरे सिरे पर नेगेटिव चार्ज है, ये, ये देखिए, इस पर भी एक बल लगेगा। चलिए इसको F2 कह देते हैं। Q zero into E का मतलब क्यू ई, यहां पर ऋण नहीं लिखोगे, F2 बराबर माइनस क्यू ई नहीं लिखोगे। क्यों नहीं लिखोगे? क्योंकि बल कैसी राशि है? सदिश राशि। सदिश को ऋण से नहीं डिनोट करते, उसमें डायरेक्शन होती है। देखिए दो सिरों पर दो आवेश हैं, एक पर धन दूसरे पर ऋण। धन सिरे धन जिस सिरे पर धनावेश है उस सिरे पर बल लग रहा है विद्युत क्षेत्र की दिशा में, और जिस सिरे पर ऋणावेश है उस सिरे पर लग रहा है बल लग रहा है विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत। अब यहां पर ध्यान रखिए, ये दोनों बल देखो, एक बल क्यू ई उधर को है, दूसरा बल क्यू ई इधर को है, दोनों बल बराबर इक्वल है। देखिए मैं लिख देता हूं यहां पर F one mod F one is equal to mod F two is equal to Q E, है कि नहीं? सेम। इसका मतलब F one is equal to, तो ये दो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेज हैं, तो इन्होंने क्या फॉर्म कर दिया? एक पेयर बलों का एक युग्म बन गया, एक जोड़ा बन गया। जोड़ा तो बना, परंतु ये दोनों बल एक दूसरे के बराबर और विपरीत हैं। एक्शन एंड रिएक्शन वाला पड़ा है, इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेज हैं, तो ये एक दूसरे को क्या कर देंगे? कैंसिल। तो इस torque पर नेट बल हो गया जीरो। यहां आने से पहले मैं आपको नेट बल, नेट बल आघूर्ण बता रहा हूं। तो विद्युत द्विध्रुव के इतना लिख लोगे जरूर। माना एक समान विद्युत क्षेत्र में कोई विद्युत द्विध्रुव रखा हुआ है ए बी विद्युत क्षेत्र की दिशा से थीटा कोण बनाते हुए, तो उस विद्युत द्विध्रुव, द्विध्रुव के प्लस क्यू आवेश पर बल, आवेश पर बल, आवेश पर बल लिखना सीखिएगा। एफ वन बराबर क्यू इंटू इतने से ही काम नहीं, इतना लिखने से ही काम नहीं चलेगा, क्षेत्र की दिशा में लगेगा ये बल। हमेशा धनावेश पर विद्युत क्षेत्र की दिशा में लगता है भाई, डायरेक्शन होती है बल के पास। रोमन पे नंबर वन कर दोगे इसको, इस वाले को। ऐसे ही विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव के माइनस क्यू आवेश पर बल, ऐसे डैश कर दोगे, आगे बढ़ोगे, F two is equal to plus sorry Q into E ही ही हुआ, परंतु इसकी दिशा कहाँ को हुई? क्षेत्र की, क्षेत्र की दिशा के विपरीत। ई उधर को है, बल इस पर निगेटिव पे इधर को लग रहा है। नंबर टू। अब इस एक और दो को देखिए, बल F1 और F2 को देखिए, चूँकि F1 is equal to mod लगा लेना, मॉड का मतलब परिमाण होता है, mod F1 is equal to mod F2 is equal to F is equal to Q E लिख देना भाई, इक्वल है, सेम है। अतः, अतः एक समान, एक समान विद्युत क्षेत्र में स्थित विद्युत द्विध्रुव पर नेट बल, बल F is equal to क्या हो जाएगा? शून्य। विद्युत द्विध्रुव पर नेट बल क्या हो गया? परंतु विद्युत द्विध्रुव पर दो बल लग रहे हैं भाई, दो पेयर हैं, F one and F two, these are equal and opposite, but net force to the dipole, in the dipole in uniform electric field is zero. अब हम torque निकाल देते हैं। torque क्या निकाले? बलाघूर्ण। विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का बल आघूर्ण, बल आघूर्ण, torque on the dipole. देखिएगा ये electric dipole है भाई, एक बल इधर को, दूसरा बल इधर को। ये इसकी लाइन ऑफ, इसकी क्रिया रेखा इधर को है और इसकी क्रिया रेखा इधर को है। ये दोनों बलों की क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी है बी सी। एक बल की क्रिया रेखा इधर को एफ वन की अलग से दिखा दे रहा हूं, एक बल की क्रिया रेखा इधर को ये अलग से दिखा दे रहा हूं एफ टू, ये है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। देखिए ये, ये एक की क्रिया रेखा ऐसे, दूसरे की क्रिया रेखा, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस नहीं है जिसको हम बी सी कह रहे हैं। अब देखिएगा विद्युत द्विध्रुव के बलयुग्म का आघूर्ण, बलयुग्म का आघूर्ण होता है हमेशा दोनों बलयुग्म में से दोनों बलों में से एक बल गुणा बलों के क्रिया रेखाओं के, क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी। दोनों बलों में से एक बल लेंगे गुणा उन दोनों बलों की क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी लिख देंगे। तो बल को दोनों बलों में से एक बल गुणा दोनों बलों की क्रिया रेखाओं के बीच की लंबवत दूरी को गुणा कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, torque मिल जाएगा। अब torque टाउ से डिनोट कर देते हैं भाई, ये भी वेक्टर क्वांटिटी है। torque पढ़ा है हमने, बलाघूर्ण पढ़ा है फर्स्ट ईयर में। Tau is equal to F cross D होता है वैसे, F into F cross D. मैं simply F into D, D का मतलब बी सी लिख देता हूं। देखना ये लंबवत दूरी बी सी है कि नहीं। एक बल एफ ले लिया मैंने, एफ बराबर क्यू ई, या तो एफ वन ले लेना या एफ टू बराबर एफ लिखा हुआ है ऊपर, ये F Q E into B C. तो टाउ इज इक्वल टू आगे बढ़ते हैं, Tau is equal to क्या आ गया? एफ़ का मतलब Q E into B C हो गया two L sine theta. Two L sine theta देखिए, इस ट्रायंगल त्रिभुज ए बी सी में। देखना है ए बी सी में ये थीटा है, ये कर्ण है, ये लंब है, नब्बे के सामने होता है, ये देखो नाइन्टी, नाइन्टी के सामने लंब और ये कर्ण, तो साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण बीसी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है ए बी, तो BC is equal to A B sine theta, तो BC is equal to A B, A B two L, विद्युत द्विध्रुव के बीच की दूरी साइन थीटा। बीसी मैंने यही लिखा है, वहाँ बीसी इतना ही लिखा है। आ जाइए आगे, tau is equal to, tau is equal to Q into two L एक साथ लिख दीजिए, Q into two L into E अलग कर दीजिए, साइन थीटा अलग कर दीजिए। क्यू इंटू टू एल हमने पढ़ा है, पी विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, Q into, so tau is equal to P E sine, यहां मैं वेक्टर नहीं लगा रहा हूं, ये सदिश राशि है। अगला आ गया भाई नंबर छठी चीज पढ़ दी है फॉर्मूले के रूप में इस चैप्टर में। अब देखिएगा दो वेक्टर, देखो पी वेक्टर है, ई वेक्टर है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण वेक्टर और विद्युत क्षेत्र भी वेक्टर। दो वेक्टर ए और बी का क्रॉस गुणन पड़ा है हमने, ए क्रॉस बी बराबर ए बी साइन थीटा और साथ में unit vector N cap vector. दो वेक्टरों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है वेक्टर क्वांटिटी, तो इसको हम ऐसे भी वेक्टर फॉर्म पर ऐसे भी लिख सकते हैं, tau is equal to P cross E, ऐसा भी लिखा होगा आपकी बुकों में, ये ध्यान दीजिएगा। Because A cross B is equal to A B sine theta साथ में यूनिट वेक्टर, तो ये और ये एक ही बात हुई। अब इसको अप्लाई करते हैं भाई, देखिए Uniform electric field में यदि विद्युत द्विध्रुव विद्युत क्षेत्र की दिशा में हो, नंबर वन, इफ यदि theta is equal to zero degree then tau is equal to zero, बल आघूर्ण नहीं लगेगा उस पर, जीरो होगा। क्यों, अभी समझिएगा। Number two, if theta is equal to 90, sine 90 देखिए, पी साइन थीटा, साइन 90 होता है, साइन जीरो तो जीरो होता है, sine 91, then tau max is equal to PE. तीसरा थर्ड, यदि theta is equal to 180 then tau is equal to zero, sine 180 भी जीरो होता है भाई। ये देखिए uniform electric field है, uniform electric field में यदि कोई electric dipole field direction में पड़ा है, प्लस क्यू माइनस क्यू, ये अलोंग फील्ड डायरेक्शन हो गया। यहां इसका मतलब हो गया theta is equal to zero, torque tau is equal to zero from this formula. यदि ये डाइपोल ऐसे ना होकर के ऐसे हो, ऐसे, ये धन यहां पर हो और ऋण, तब ये विद्युत क्षेत्र के, विद्युत क्षेत्र ऐसे था, डाइपोल ऐसे परपेंडिकुलर है, लंबवत है, perpendicular, then tau maximum, torque maximum होगा PE from this formula sine 91। यदि uniform electric field में धनावेश क्षेत्र की दिशा में से घुमा करके इसको इधर ले आए और ऋण को उधर ले जाए, 180 अंश पे हो गया, अभी उल्टा हो गया, उल्टा 180 रोटेट करा दो, ये मान लीजिए, तब torque tau is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। ये दूसरी चीज। अब हम इसी को आगे बढ़ते हैं। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पढ़ लिया, विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण पढ़ लिया, और तीसरी चीज, थर्ड चीज हम पढ़ते हैं सी, ए बी सी कह दे रहे हैं शायद इसको। तो अब हम क्या करते हैं, विद्युत द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र में घुमाते हैं भाई। एक समान विद्युत क्षेत्र में, एक समान विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव को, विद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य। मतलब work done to rotate, to rotate rotating electric dipole in uniform electric, electric field. Work done to rotating an electric dipole in uniform electric field. देखिएगा ध्यान से। सपोज uniform electric field है, अभी पढ़ा हमने यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म। माना एक समान विद्युत क्षेत्र ई में विद्युत क्षेत्र की दिशा से किसी कोण पर एक electric dipole पड़ा हुआ था ए बी, जिसके ए सिरे पर माइनस क्यू आवेश था और बी सिरे पर प्लस क्यू आवेश था, और प्लस क्यू आवेश पर विद्युत क्षेत्र की दिशा में बल लग रहा था Q E, F one is equal to Q E, और ऋण आवेश पर विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत बल लग रहा था एफ टू बराबर क्यू इंटू ई। ये पढ़ लिया हमने अभी। ये F one is equal to Q E direction में, और एफ टू बराबर एफ एफ ही कह दीजिए इसको, सेम है, अपोजिट। और इस डाइपोल को इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन से कितने एंगल पर रखा हुआ है? Theta theta theta. विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण पढ़ लिया है हमने अभी। विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण एक समान विद्युत क्षेत्र में, कहां विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण? एक समान विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण, ऐसा लिख लेंगे आप। Tau is equal to, tau is equal to PE sine theta. First step यहाँ से शुरू करोगे, क्योंकि tau is equal to P E sine theta हमने पढ़ लिया है अभी। Tau is equal to P E sine theta है। एक समान विद्युत क्षेत्र में एक विद्युत द्विध्रुव ए बी पड़ा हुआ है, तो विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण टाउ बराबर पी ई साइन थीटा इतना लिख लो। आगे चलिए फिर देखिए, टाउ इज इक्वल टू हमने क्या पढ़ लिया, पी ई साइन थीटा। ये फर्स्ट स्टेप हो गया, विद्युत द्विध्रुव के बल युग्म का आघूर्ण निकाल रहे हैं, नहीं सॉरी रोटेट करने में वर्क निकाल रहे हैं। नाउ कार्य बराबर, देखिए लीनियर मोशन में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, कार्य बराबर होता है बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन। W is equal to F dot D means F D cos theta पड़ा हुआ है। इसका अर्थ होता है कार्य बराबर बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन। ऐसे ही torque को हम रोटेट करा रहे हैं, किसमें रोटेट करा रहे हैं? विद्युत क्षेत्र पे। सपोज हमने उसको बहुत छोटा सा रोटेट डी थीटा कोण घुमाया, लिख लेते हैं विद्युत, इसको लिखने से पहले चलिए हम लिख लेते हैं विद्युत द्विध्रुव को, द्विध्रुव को एक समान, एक समान विद्युत क्षेत्र में, में डी थीटा कोण घुमाने में, घुमाने में किया गया कार्य डी डब्ल्यू बराबर tau into D theta. Tau into D theta कैसे आता है ये देखिएगा। Electric dipole uniform electric field में फील्ड डायरेक्शन से थीटा कोण पर पड़ा हुआ था, उसके बल युग्म का आघूर्ण हमने पिछले में पढ़ लिया, tau is equal to P sine theta. Now we rotate electric dipole in uniform electric field by an angle d theta.
तब कार्य मैंने लिख दिया डी डब्ल्यू बराबर टाउ इंटू डी थीटा। कैसे बोलिए, पड़ा हुआ है पीछे। जिस प्रकार से रेखीय गति में in linear motion work is equal to force into displacement in the direction of force होता है, ठीक वैसे ही रोटेशनल मोशन में, घूर्णन गति में, घूर्णन गति में, घूर्णन गति में कार्य बराबर वर्क इज इक्वल टू बल आघूर्ण, बल आघूर्ण गुणा कोणीय विस्थापन, कोणीय विस्थापन। वर्क इज इक्वल टू, चलो चलो वर्क डी डब्ल्यू मान लें या डब्ल्यू मान लें, D W is equal to या W is equal to tau into D theta या theta. Rot-, in rotational motion the work dW is equal to torque into rotational displacement. Rotational displacement को, रोटेशनल डिस्प्लेसमेंट को डी थीटा से डिनोट कर रहे हैं, थीटा से डिनोट करेंगे। ये देखिएगा, ये electric dipole पड़ा हुआ था विद्युत क्षेत्र में थीटा कोण पर। इसको इस पोजीशन से, ये इसका सपोज मिड पॉइंट है भाई, ये मिड पॉइंट है सी, इसको यहाँ से पॉजिटिव चार्ज को रोटेट करके हमने यहाँ रोटेट करके यहाँ ले आए और नेगेटिव को रोटेट करके यहाँ ले आए। Now the new position is this, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर आ गया और नेगेटिव चार्ज कहाँ आ गया, यहाँ पर। ये कितना रोटेट करा दिया, by an angle D theta. क्या समझ में आया? Now work dW is equal to tau into d theta. Net work, net कार्य, नेटवर्क क्या कर देंगे, इसका इंटीग्रेशन कर दें, बार बार करते आ रहे हैं। W is equal to integral of dW। Net work W is equal to integral of dW का मतलब, dW का मतलब हुआ tau d theta, tau is equal to PE sine theta and d theta. अब प्रश्न ये हो गया कि हमारी लिमिट क्या होगी। इंटीग्रल जब भी करते हैं, इंटीग्रल की सीमाएँ होती हैं, पढ़ा हुआ है आपने। सीमा हम कहाँ से, कहाँ से शुरू करेंगे भाई? ये देखिए, ऐसा रोटेट करवाते हैं electric field की डायरेक्शन से थीटा वन मान लेंगे। कोई electric dipole electric field direction में पड़ा हुआ था, theta one is equal to zero, और उसको रोटेट करा दिया शून्य स्थिति से किसी एंगल 45 पे, 50 पे, 60 पे, 80 पे, 90 पे, 100 पे, 120 पे, 180 पे, अप टू सो। तो इनिशियली हम जनरल फार्मूला लेते हैं। सपोज कि इनिशियली electric field में वो थीटा वन पोजीशन पे था और उसको रोटेट कर दिया थीटा वन पोजीशन से कहां, थीटा टू पोजीशन तक। Then limit क्या ले लेंगे हम, theta one to theta two. अब इंटीग्रल कर दीजिए, W is equal to PE constant quantity है, बाहर निकाल दीजिए, integral sine theta d theta, और लिमिट आ गई आपकी थीटा वन टू थीटा, और यहां पर integral sine theta d theta ये बार में, या integral sine x d x ये पड़ा हुआ है आपने, ये बराबर होता है माइनस कॉस थीटा। ऐसे ही sine integral sine x d x क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, ये माइनस कॉस थीटा पड़ा हुआ है तो यहां रख दीजिए पीई, इसका इंटीग्रल हो गया माइनस कॉस थीटा और लिमिट होगी theta one to theta two, ये निम्न सीमा ये उच्च सीमा, यही बराबर, और आगे बढ़िए पीई इंटू, ये देखो पीई माइनस चिन्ह को मैं बाहर निकाल दूं, यहां कॉस थीटा पे लिमिट लगाओ, उच्च सीमा ऋण निम्न सीमा, कॉस थीटा के बदले उच्च सीमा theta two minus cos theta one के बदले थीटा के बदले निम्न सीमा, माइनस को अंदर कर दीजिए, तो W is equal to PE cos theta one minus cos theta two, general formula आ गया है। If theta one विद्युत द्विध्रुव यदि विद्युत क्षेत्र में पड़ा हुआ था थीटा वन बराबर जीरो से घुमा दिया थीटा टू बराबर theta, then W is equal to PE one cos theta one रखोगे, cos theta one cos zero, cos zero one होता है, वन माइनस कॉस थीटा। इसको नंबर सातवीं चीज, ये सात डैश, अरे इसमें थीटा का मान रखा है वही चीज है विद्युत द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र में घुमाने में किया गया कार्य भी आ गया। एक मिनट, यहाँ भी एक्सप्लेनेशन कर लेंगे। यदि थीटा नंबर एक, यदि theta is equal to zero then work, मतलब विद्युत क्षेत्र में घुमाया ही नहीं, यहाँ रख दीजिए कॉस जीरो वन होता है, तब वर्क जीरो। दूसरा, यदि theta is equal to 90, cos 90 zero होता है, तब W is equal to आ जाएगा W is equal to PE. If theta is equal to 180, 180 ऐसे पड़ा था उसको रोटेट करा दीजिए, कॉस 180 होता है माइनस वन, तो तीसरा हो जाएगा if theta is equal to 180 then W is equal to plus two P. अरे कॉस 180 अंश का मान रखोगे, कॉस 180 अंश ऋण एक, ऋण ऋण धन हो गया टू पी। ये आ गया विद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य। इसी में विद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा भी पढ़ लेते। विद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा, electrostatic potential energy of an electric dipole. देखो विद्युत द्विध्रुव को घुमाने में कार्य निकाला हमने, यहीं से स्टार्ट करेंगे पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए। वर्क जो होएगा W is equal to D W is equal to, कहाँ से शुरू करा था, D W is equal to tau into D theta. घुमाने में किया गया कार्य निकाल दिया था हमने, इसका इंटीग्रल कर दिया था। W is equal to theta one to theta two P E sine theta D theta. अब किसी विद्युत द्विध्रुव की स्थिति ऊर्जा कायदे से होती है कि अनंत से, अगले चैप्टर में पढ़ना था, मैं यही बता दे रहा हूँ, इसलिए कि डाइपोल चल रहा है हमारा, इसलिए अनंत से विद्युत द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र के अंतर्गत लाने में किया गया कार्य, वो होती है पोटेंशियल एनर्जी। ये यदि हम विद्युत द्विध्रुव को थीटा वन बराबर, ये uniform electric field था, विद्युत द्विध्रुव को ऐसे ला रहे हैं perpendicular, theta one is equal to initially 90 तक लाएँगे, फिर उसको थीटा रोटेट कराएँगे, theta two is equal to theta, तब इस कार्य को उसकी विद्युत स्थितिज ऊर्जा कहते हैं।
ये कार्य हमने निकाल दिया, U is equal to, ये कार्य हमने निकाल रखा है, W is equal to PE into cos theta one minus cos theta two, या सीधे लिमिट पे रख दीजिए theta one is equal to ninety to theta two is equal to theta. वहाँ theta one is equal to zero रखा था, theta two is equal to theta रखा, यहाँ theta one is equal to ninety, theta two is equal to theta, बस यही डिफरेंस है। Then U is equal to PE sine theta d theta minus PE, limit होगी ninety to theta. So U is equal to minus PE cos theta. अब इसकी कंडीशन देखिए, U is equal to number one, if यदि theta is equal to zero, theta is equal to zero, then U is equal to zero, PE minus PE. Number दो, if theta is equal to 90 degree, then U is equal to zero. और number third, if theta is equal to 180, then U is equal to plus PE. इसको कल एक्सप्लेन करेंगे। इसको स्थायी, स्टेबल इक्विलिब्रियम, अनस्टेबल और न्यूट्रल, कल इस पर डिस्कस करेंगे।